नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। कोरोना की तीसरी लहर में पहली बार कोरोना के नए मामले दो लाख से ज़्यादा आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि बीते 24 घंटे में कोरोना के कुल दो लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ सत्रह नए मामले आए हैं। इसके साथ ही देश में अब एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर ग्यारह लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ इकतीस हो गई है। वहीं देश में दैनिक पॉजिटिविटी रेट अब तेरह दशमलव एक एक प्रतिशत हो गया है। भारत की स्वदेशी टीका निर्माता कंपनी भारत बायोटेक का कोरोना टीका कोवैक्सीन कोरोना के डेल्टा के साथ ही ओमिक्रॉन वेरिएंट के खिलाफ भी प्रभावी है। एमोरी विश्वविद्यालय ने एक अध्ययन के बाद कोवैक्सीन के कोरोना के दोनों वेरिएंट के प्रभावी होने की मुहर लगाई है, जिसके तहत कोवैक्सीन की बूस्टर डोज कोरोना के डेल्टा के साथ ही ओमिक्रॉन वेरिएंट को बेअसर करने में सक्षम है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के नाम तय करने की मीटिंग में गुरुवार को पीएम नरेंद्र मोदी भी शामिल हुए। यह पहला मौका है जब टिकटों के मंथन में पीएम मोदी ने भी हिस्सा लिया है। बुधवार को दिल्ली के भाजपा मुख्यालय में टिकट बंटवारे को लेकर दिन भर में मीटिंग चली थी और अब एक बार फिर से बैठक हो रही है। इसी मीटिंग में वर्चुअल तौर पर पीएम मोदी शामिल हुए। प्रधानमंत्री के अलावा डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह और केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी भी ऑनलाइन ही जुड़े। इन नेताओं के अलावा होम मिनिस्टर अमित शाह, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा मुख्यालय में मौजूद थे। उत्तर प्रदेश में चुनाव से ठीक पहले चल रही दल बदल में अब बहुजन समाज पार्टी ने रालोद और कांग्रेस को झटका दिया है। बसपा ने दोनों ही पार्टियों में एक एक नेताओं को पार्टी में शामिल किया है। खास बात यह है कि इस दल बदल से सपा को भी झटका लगेगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि कांग्रेस छोड़कर सपा का दामन थामने वाले इमरान मसूद के भाई नोमान मसूद ने बसपा का दामन थाम लिया है। पंजाब में आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर सबसे आगे चल रहे भगवंत सिंह मान का पता कभी भी कट सकता है। पार्टी संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल दो दिवसीय पंजाब दौरे पर है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि पंजाब की जनता तय करे कि उन्हें सीएम के तौर पर कौन चाहिए। इतना ही नहीं, पार्टी ने जनता से सीएम के नाम पर सुझाव मांगने के लिए एक फ़ोन नंबर भी लॉन्च कर दिया है। सोनू सूद की बहन मालविका सूद ने हाल ही में कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की है। वो आने वाले विधानसभा चुनाव में पंजाब से चुनाव लड़ेंगी। कयास लगाए जा रहे थे कि सोनू सूद अपनी बहन के लिए चुनाव प्रचार करेंगे, लेकिन सोनू ऐसा करने के मूड में नहीं है। उन्होंने इसकी वजह भी बताई है। हालाँकि उन्होंने कहा कि उन्हें अपनी बहन पर गर्व है। साथ ही ये भी बताया कि वो हमेशा राजनीति और इससे जुड़ी गतिविधियों से दूर रहेंगे। बता दें कि सोनू सूद से सोशल मीडिया पर कई बार यह सवाल किया जाता है कि क्या वो भविष्य में राजनीति में आने के इच्छुक हैं। कांग्रेस महासचिव ने उत्तर प्रदेश में 125 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। प्रियंका गांधी ने गुरुवार को उम्मीदवारों की सूची का ऐलान करते हुए बताया कि पार्टी ने इनमें 50 सीटों पर महिला प्रत्याशियों को उतारा है। वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेता ने कहा है कि कुछ पत्रकार, एक अभिनेत्री, समाजसेवी और संघर्षशील महिलाओं को मौका दिया गया है। उन्नाव सदर सीट से कांग्रेस ने पीड़िता की मां को टिकट दिया है। उन्नाव के इस बहुचर्चित मामले में पूर्व विधायक कुलदीप सिंह सेंगर अभी फ़िलहाल जेल में है। हरियाणा और वेस्ट यूपी के कई जिलों को जोड़ने वाले अंबाला शामली इकोनॉमिक कॉरिडोर के निर्माण के लिए कुल सात हज़ार नौ सौ छियासठ पेड़ों को काटा जाएगा। ये हाईवे भारतमाला परियोजना के तहत बनाया जा रहा है। हरियाणा उत्तर प्रदेश के बीच बनने वाले यह छह लेन हाईवे होगा। इतना ही नहीं, शामली अंबाला हाईवे के निर्माण कार्य के दौरान 750 हेक्टेयर से ज़्यादा कृषि योग्य ज़मीन का अधिग्रहण किया जाएगा और इससे रास्ते में पड़ने वाली 140 इमारतों को भी जमीनोजद किया जाएगा। तीन हज़ार छह सौ साठ करोड़ के इस प्रोजेक्ट के साल दो हज़ार चौबीस में पूरा होने की उम्मीद है।
दीपिका पादुकोण इंस्टाग्राम पर इंटरेस्टिंग पोस्ट करती रहती हैं। इन पर उनके पति रणवीर सिंह के कमेंट्स भी मजेदार होते हैं। दीपिका की रिसेंट फोटो चर्चा में है। उन्होंने हेयर क्लिप करते हुए उन्होंने हेयर फ्लिप करते हुए सेल्फी लेने की कोशिश की, वो असफल रही, लेकिन फोटो इंस्टाग्राम पर अपने फैंस और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दी। तस्वीर में उनके बाल काफी मेसी दिखाई दे रहे हैं। दीपिका बिना मेकअप के हैं। फोटो पर लोगों ने दीपिका को ट्रोल किया है और फनी कमेंट्स किए हैं। वहीं रणवीर सिंह ने अपना शायराना अंदाज दिखाया है, साथ में किस और हार्ट वाले इमोजी भी बनाए हैं। स्कूल के सभी बच्चों को कोरोना टीका लेंगे स्कूल के सभी बच्चों को कोरोना टीका लगाया जाएगा। इसके लिए स्कूल की तरफ से इंटर प्रायोगिक परीक्षा के पहले टीका लगवाने का काम किया जा रहा है। इतना ही नहीं, मैट्रिक के परीक्षार्थियों को प्रवेश पत्र देने से पहले टीका लगाने को कहा जा रहा है। स्कूलों द्वारा इस जागरूकता का काफी असर हुआ है। जहां टीका लेने वालों की संख्या 10 से 15 होती थी, वहीं अब बढ़कर 50 से 60 पहुंच गई है। पटना कॉलेजिएट हाई स्कूल के प्राचार्य डॉक्टर कुरुणेश कुमार ने बताया है कि मैट्रिक का प्रवेश पत्र लेने आ रहे बच्चों को पहले टीका लगाया जा रहा है, इसके बाद ही उन्हें प्रवेश पत्र दिया जा रहा है। आंध्र प्रदेश के विधायक बी करुणाकर रेड्डी के बेटे ने रेनीगुंटा एयरपोर्ट के मैनेजर सुनील के साथ विवाद का खामियाजा तिरुपति एयरपोर्ट पर वहां के आवासीय क्वार्टर के कर्मचारियों को भुगतना पड़ गया। एमएलए के बेटे अभिनव एमएलए के बेटे अभिनय रेड्डी ने कथित तौर पर हवाई अड्डे के अधिकारियों द्वारा उन्हें हवाई अड्डे में प्रवेश से इनकार करने के बाद पानी की आपूर्ति कर दी। भारत में कोविड 19 की तीसरी लहर के बीच न सिर्फ संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं, बल्कि जान गंवाने वालों की संख्या भी बढ़ रही है। इसके अलावा संक्रमण के तेज प्रसार की चपेट में आने वाले जिलों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। भारत में पिछले 24 घंटे में लगभग दो दशमलव पांच शून्य लाख नए मामले सामने आए हैं और 380 लोगों की जान चली गई है। इनमें से एक सौ छिहत्तर लोगों की जान जाने के अकेले आंकड़े केरल से आए हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि केरल में पिछले कई दिनों से पुराने आंकड़ों की जांच करके कुल आंकड़ों को ठीक किया जा रहा है। यानी अब केरल में ताजा जान गंवाने वालों की संख्या ये नहीं है, बल्कि पुराने आंकड़ों का सामने आना है। लेकिन केरल को देश के आंकड़ों से हटा भी दे तो भी ताजा जान गंवाने वालों की संख्या के आंकड़े चिंताजनक है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम के निदेशक और वरिष्ठ रॉकेट वैज्ञानिक एस सोमनाथ को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का अध्यक्ष बनाया गया है। वो इसरो के दसवें अध्यक्ष होने के साथ साथ अंतरिक्ष विभाग के सचिव की जिम्मेदारी भी संभालेंगे। आधिकारिक रूप से ये जानकारी बुधवार को दी गई है। सोमनाथ ने सिवन, सोमनाथ के सिवन का स्थान लेंगे, जिनका कार्यकाल एक साल के विस्तार के बाद चौदह जनवरी को पूरा हो रहा है। देश में खुफिया ब्यूरो की पचहत्तर फीसदी स्थानीय इकाइयां किराए की बिल्डिंग में चल रही है। इनके लिए अगले पांच साल में पुलिस इंफ्रास्ट्रक्चर योजना के तहत अपना भवन उपलब्ध कराने की योजना है। संसदीय समिति की अनुशंसा पर गृह मंत्रालय ने यह जानकारी दी है कि योजना के लिए वित्त मंत्रालय से अतिरिक्त धनराशि की मांग की जाएगी। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि वर्तमान में इंटेलिजेंस ब्यूरो का अपना भवन लगभग बीस से पच्चीस प्रतिशत इकाइयों पर ही है। अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा के हर जगह चर्चे हैं। मूवी का क्रेज दर्शकों के सिर चढ़कर बोल रहा है। अब क्रिकेटर रविंद्र जडेजा पर भी इसका असर दिख रहा है। उन्होंने फिल्म से अल्लू अर्जुन वाला लुक रिक्रिएट करते हुए अपनी तस्वीर शेयर की है। ये फोटो जबरदस्त वायरल है और लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं। वहीं रविंद्र के पोस्ट पर अल्लू अर्जुन का भी कॉमेंट दिखा। अल्लू के कॉमेंट पर भी लोग प्यार लुटा रहे हैं। जडेजा ने फ़िल्म का डायलॉगिंग लिखा है, साथ ही स्मोकिंग से जुड़ा डिस्क्लेमर भी दिया है। रविंद्र जडेजा का यह पोस्ट अब तक एक दशमलव पाँच मिलियन लोगों ने लाइक कर लिया है। मज़ेदार बात यह है कि इस पर अल्लू अर्जुन के कमेंट को अब तक इकतीस हज़ार से ज़्यादा लाइक्स मिल चुके हैं। यूपी में विधानसभा चुनाव का बिगुल बजते ही सत्ताधारी पार्टी भाजपा अपने उम्मीदवारों के नाम पर मंथन कर रही है। दिल्ली में दो दिनों से चल रही मैराथन बैठक के बाद आज कुछ उम्मीदवारों के नाम फाइनल किए जाएँगे। इसी सिलसिले में दिल्ली में स्थित भाजपा कार्यालय में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हो रही है। इस बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, अनुराग ठाकुर, धर्मेंद्र प्रधान और सीएम योगी आदित्यनाथ मौजूद है। पीएम मोदी, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए इस बैठक में शामिल होंगे। पहाड़ी राज्यों में शुमार उत्तराखंड पर हिमाचल प्रदेश के साथ साथ केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख और जम्मू कश्मीर में जारी बर्फबारी ने दिल्ली एनसीआर समेत समूचे उत्तर भारत में ठंड बढ़ा दी है। मौसम विभाग के मुताबिक बारिश के बाद बर्फीली हवाओं ने दिल्ली एनसीआर में ठिठुरन को जोरदार इजाफा किया है। ठंड का आलम यह है कि दफ्तरों के साथ घरों में भी लोग ठिठुरते नज़र आए। धूप तो निकली, लेकिन बर्फीली हवाओं के असर से वो भी प्रभावी नहीं रही। कोरोना संक्रमण एक एक कर कई नेताओं को अपनी चपेट में ले रहा है। राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कांग्रेस नेता के कार्यालय ने इसकी जानकारी दी। मल्लिकार्जुन खड़गे के कार्यालय ने बताया है कि उनमें लक्षण नहीं है और वो होम आइसोलेशन में है। आगे बताया गया है कि खड़गे को टीके की दोनों खुराक लग चुकी है। हालाँकि अभी वो प्रिकॉशन डोज के लिए योग्य नहीं है। 2022 में पेंशनर्स के लिए खुशखबरी आ रही है। सरकार ने उनकी बढ़ी महँगाई राहत को उनके पेंशन खाते में क्रेडिट करने की मंजूरी दे दी है। इससे करोड़ों पेंशनर्स को फ़ायदा होगा। सरकार ने बैंकों से कहा है कि जिन पेंशनर्स की महँगाई राहत में जो भी बढ़ोतरी की गई है, उन्हें उसके मुताबिक पेंशन कैलकुलेट कर देना शुरू कर दे। बैंकों को संबंधित डिपार्टमेंट के आदेश का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में पहले चरण के मतदान से पहले नेताओं का पाला बदलने का सिलसिला जारी है। इसमें सर्वाधिक संख्या भारतीय जनता पार्टी को छोड़ने वालों की होती जा रही है। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में ओबीसी वर्ग के नेताओं में भगदड़ मच गई है। फिरोजाबाद के शिकोहाबाद में से भाजपा के विधायक डॉक्टर मुकेश वर्मा ने गुरुवार को पार्टी छोड़ दी है। डॉक्टर मुकेश वर्मा पिछड़े पिछड़ा वर्ग के सातवें ऐसे विधायक है जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी से इस्तीफा दिया है। दिल की धड़कन यानी हार्ट बीट के बारे में अनेक रहस्य उजागर करने में विज्ञानियों ने महत्वपूर्ण कामयाबी हासिल की है। इन तारों का मैग्नेटिक फ़ील्ड नहीं होता है और एक दूसरे के करीब आने पर इनका आकार अंडाकार हो जाता है। इनके बीच कंपन भी नहीं होती है। एरीज समेत दुनिया के 28 देशों के विज्ञानियों ने पहली बार इस तरह की अनूठी खोज की है। खोज में शामिल रहे आर्यभट्ट प्रसेकरण विज्ञान शोध संस्थान एरीज के वरिष्ठ खगोल विज्ञानी डॉक्टर संतोष जोशी ने बताया है कि दो तारों के आपस में एक दूसरे के करीब आते ही गुरुत्वाकर्षण के कारण वो आस, आपस में कंपन करने लगते हैं। भारत में किशोरों का वैक्सीनेशन तेज़ी से किया जा रहा है। तीन जनवरी से शुरू हुए 15 से 18 आयु वर्ग के किशोरों के वैक्सीनेशन प्रोग्राम ने एक बड़ा टारगेट हासिल कर लिया है। दरअसल तीन करोड़ से अधिक किशोरों को कोरोना वायरस वैक्सीन की पहली डोज लगाई गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने कहा है कि पंद्रह से अठारह आयु वर्ग के तीन करोड़ से अधिक युवाओं में कोविड वैक्सीन की पहली डोज मिल चुकी है। भारत में तीन जनवरी को बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू हुआ था।
तापसी पन्नू और ताहिर राज भसीन की फ़िल्म लूप लपेटा का ट्रेलर रिलीज़ कर दिया गया है। आकाश भाटिया के निर्देशन में बनी ये film German film Run Lola Run का ऑफिशियल रीमेक है। फ़िल्म का रन लोला रन का ऑफिशियल रीमेक है। फ़िल्म का ट्रेलर काफ़ी रोमांच से भरा हुआ है। ट्रेलर में तापसी और ताहिर लवर्स की भूमिका में है। लड़की तेज तर्रार और लड़का आलसी किस्म का दिखाया गया है, जिसे जुआ खेलना बेहद पसंद है। इस बीच लड़के को एक ज़िम्मेदारी मिलती है, जिसमें पचास लाख रुपए उसे सुरक्षित किए किसी अन्य शख्स को देने होते हैं, लेकिन वो पैसे वो जुए में हार जाता है। एक तरफ़ कोरोना वायरस और दूसरी तरफ़ महँगाई आम आदमी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है, जहाँ एक तरफ़ सभी ज़रूरी सामान की कीमत बढ़ रही है तो वहीं दूसरी तरफ़ कोरोना वायरस ने लोगों के काम धंधे पर एक बार फिर से नज़र लगा दी है। साबुन से लेकर डिटर्जेंट तक और पेट्रोल, डीजल से लेकर रसोई गैस तक सब महँगा हो गया है। हालाँकि इस बीच एक ऐसी खबर भी आई है जो निश्चित रूप से महँगाई के इस दौर में आपको बड़ी राहत पहुँचाने का काम करेगी। जी हाँ, खाद्य तेल की खुदरा कीमतों में काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है, यानी खाने का तेल पहले के मुकाबले सस्ता हो गया है। सरकार ने सरकारी कंपनी सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के निजीकरण पर रोक लगा दी है। सरकार ने कर्मचारी यूनियन की अदालत का रुख करने के बाद सीईएल को बेचने की योजना टाल दी है। अंडर वैल्यूएशन के आरोप के बाद विनिवेश प्रक्रिया को रोक दिया गया है। कर्मचारी यूनियन ने कंपनी के अंडर वैल्यूएशन के आरोप लगाए हैं। सरकार ने पिछले साल नवंबर में सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को मंजूरी दी थी। निवेश एवं लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग के सचिव तुहीन कांता पांडे ने कहा है कि नंदल फाइनेंस एंड लीजिंग द्वारा लगाई गई 210 करोड़ रुपए की सबसे ऊँची बोली में कम मूल्यांकन के आरोपों की जाँच की जा रही है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने भाजपा पर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि उन्नाव में जिनकी बेटी के साथ भाजपा ने अन्याय किया, अब वो न्याय का चेहरा बनेगी। राहुल गांधी ने अपने ट्वीट में आगे कहा है कि वो लड़ेंगी और जीतेंगी। राहुल गांधी के इस ट्वीट के बाद यूपी की राजनीति एक बार फिर गर्मा सकती है। सीमा पर पिछले बीस महीने से जारी तनाव को कम करने के लिए भारत चीन के बीच बुधवार को चौदहवें दौर की सैन्य वार्ता हुई। हालाँकि दोनों पक्षों के बीच हुई इस बातचीत के सकारात्मक परिणाम नहीं निकले, लेकिन दोनों देश ने पूर्वी लद्दाख में एलएसी पर जारी गतिरोध को हल करने के लिए पारस्परिक रूप से स्वीकार्य समाधान की दिशा में काम करने का फैसला किया है। बातचीत की गति को जारी रखने के लिए अगले दौर की सैन्य वार्ता के जल्द ही आयोजित होने की उम्मीद है। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने बुधवार को कहा है कि उनकी सरकार मेघालय के साथ सीमा विवाद के मुद्दे पर छह बिंदुओं के साथ एक परस्पर सहमति पर पहुँच गई है। उन्होंने कहा है कि अगर नागरिक समाज संगठन और विपक्षी दल सरकार साथ आ जाए तो इस महीने इन छह बिंदुओं पर एक समझौता हो सकता है। मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा के साथ हुई एक बैठक के बाद असम के मुख्यमंत्री ने कहा, हमारे बीच आज एक परस्पर सहमति बनी है जिसे आगे ले जाना होगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूज़र ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूज़र का कमेंट हमें अच्छा लगा है, उनके नाम है मिथुन कुमार, ऋतुराज, सलगू कुमार, सुमित कुमार, मुस्कान झा, कहकशा मझवी, संजय कुमार, अर्पण, रुद्र जोशी, Roshan Yadav, Anshu Anand, Shankar Kumar, Uttam Kumar, Suman Kumar, Aman Ashish, Kishu gaming four twenty. इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के बढ़ते रफ्तार के बीच क्या आपके आसपास कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए जारी किए गए प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।